अहंकार एक गाव में एक मूर्तिकार रहता था। वो ऐसी मूर्तियां बनाता था, जिन्हें देख कर हर किसी को मूर्तियों के जीवित होने का भ्रह्म हो जाता था। आसपास के सभी गाव में उसकी प्रसिद्धी थी, लोग उसकी मूर्तिकला के कायल थे, इसलिए उस मूर्तिकार को अपनी कला पर बड़ा घमंड था. जीवन के सफर में एक वक्ता ऐसा भी आया, जब उसे लगने लगा कि अब उसकी मृत्यू होने वाली है, वह ज्यादा समय तक जीवित नहीं रह पाएगा. उसे जब लगा कि जल्दी ही उसकी मृत्यू होने वाली है, तो वह परेशानी में पड़ गया. यम्दूतों को भरमित करने के लिए उसने एक योजना बनाई, उसने हूबहू अपने जैसी दस मूर्तियां बनाई, और खुद उन मूर्तियों के बीच जाकर बैठ गया. यम्दूत जब उसे लेने आये, तो एक जैसी ग्यारह आकृतियों को देखकर दंग रह गये. वे पहचान नहीं कर पा रहे थे कि उन मूर्तियों में से असली मनुश्य कौन है. वे सोचने लगे, अब क्या किया जाए? अगर मूर्तिकार के प्राण नहीं ले सके, तो स्रिष्टी का नियम तूट जाएगा. और सत्य परखने के लिए मूर्तियों को तोड़ा गया, तो कला का अपमान हो जाएगा. अचानक एक यमदूत को मानव स्वभाव के सबसे बड़े दुर्गुण अहंकार को परखने का विचार आया. उसने मूर्तियों को देखते हुए कहा, कितनी सुन्दर मूर्तियां बनी है, लेकिन मूर्तियों में एक त्रूट है. जट से यमदूत ने उसे पकड़ लिया और कहा, बस यही गलती कर गए तुम अपने अहंकार में कि बेजान मूर्तियां बोला नहीं करती ही. सीख अहंकार ने हमेशा इंसान को परेशानी और दुख के सिवा कुछ नहीं दिया.